हे गेमर, स्वागत है आप सभी का एक और नए brand new PUBG the mobile lite की गेम प्ले वाली वीडियो में। अब यार आज की गेम प्ले वीडियो में ना प्लेन का रूट बहुत ही घटिया बना था, तो मैं ईस्ट डिस्ट्रिक्ट उतरा। ऐसा जब प्लेन का रूट बनता ना बिल्कुल भी मूड नहीं होता खेलने का, बट फिर भी हम ईस्ट डिस्ट्रिक्ट उतर गए थे और मैंने ठान लिया था यार इस गेम प्ले में पहले गन जो भी मेरे को मिलेगी ना मैं उसी से जो है पूरा पूरा गेम प्ले खेलूंगा, पूरा पूरा गेम प्ले बनाऊंगा। अब थोड़ा बहुत ढूंढने के बाद मेरे को यार थॉमसन मिल जाती है, पहली गन टॉमी गन मिलती है, तो अब तो बस इसी से पूरा गेम प्ले खेलना था। एंड यार एक बॉट भी आगे की तरफ मिल जाता है, तो उसके पास भी थॉमसन होती है, उसको भी मारकर थॉमसन ले लेते हैं, तो डबल थॉमसन हो जाती है, तो यार मज़ा भी डबल हो जाता है। गेमर्स यहाँ पे मेरा जो सेकेंडरी वेपन है वो एकेएम मैंने पकड़ा होता है, एंड क्योंकि मेरे को थॉमसन नहीं मिली होती तो यार एकेएम से बंदे को पेलना स्टार्ट कर देता हूँ बॉट को। तो चलो यार बॉट को ही मारा एकेएम से, लेकिन फिनिश तो कम से कम थॉमसन से किया। अब इस बॉट के पास भी एक थॉमसन होती है, तो हम फालतू की एमओ वेमो यहाँ से फेंक देते हैं और उसका भी यहाँ थॉमसन उठा लेते हैं और उससे एमओ उठा लेते हैं। अब तुम आगे की तरफ देखना होता क्या यार, आगे की तरफ एक बग्गी मिलती है जो कि लैग कर रही होती है और मैं उसके सामने गाड़ी रोक देता हूँ एंड मेरा गेम जो है क्रैश हो जाता है। पता नहीं भाई ये गेम के सस्ते नशे कब ठीक होंगे। मैंने सोचा था यार जैसे ही गेम में आऊँगा मेरी पेटी मेरे को मिलेगी और लिखा हुआ आएगा कि you are killed in the last round, but ऐसा नहीं होता। वो बंदा खुद ऑफलाइन होता है और उसका लैग हो रहा होता है, तो उसकी आकर हम पेटी बना देते हैं गेम में आके। अब यार आगे की तरफ चलते हैं और एक बंदा जो है हमें ऊपर में दौड़ता हुआ मिल जाता है और स्टेडियम में उसके दो टीममेट्स होते हैं, तो उन सबको भी लॉबी का रास्ता दिखाएंगे थॉमसन से। अब यार थॉमसन ना सिर्फ क्लोज रेंज में ही सही है, लॉन्ग रेंज में भाई इसका रिकॉइल मुझसे तो घंटा कंट्रोल नहीं होता भाई, पता नहीं कैसे कैसे ये मैच जो है मैं विन कर चुका। जैसा कि मैंने तुम सबको यहाँ पे बोला यार थॉमसन सिर्फ क्लोज रेंज में ही सही है और लॉन्ग रेंज के लिए बिल्कुल भी नहीं है ये गन, बट फिर भी मैनेज कर लेते हैं। यहाँ पे मरते मरते बचता हूँ, देख सकते हो एचपी एकदम जीरो छोड़ दी थी बंदे ने। अब यार हील वील लगा लेते हैं और वो बंदा जो है अपने टीममेट को रिवाइव देने में लगा होता है, तो जाकर उसकी भी पेटी बनाते हैं। अब यार इनका लास्ट टीममेट का होता है वो मेरे को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता है ना, तो यहाँ पर इन्हीं की जो है किल को कंफर्म करेंगे एंड फिर यार आगे की तरफ निकलेंगे, क्योंकि इसका लास्ट टीममेट जो है यहाँ पर हरगिज़ नहीं आता इन लोगों को बचाने के लिए, तो हम तो अपना किल कंफर्म कर लेते हैं। अब स्टेडियम में आ रखा था ब्लू जोन, तो यार हम वहाँ से निकल कर आ जाते हैं सीधा जोन में। और जोन में आने के बाद मेरे को पता चलता है कि यहाँ पर यार दो बंदे हैं जो कि ओपन में फाइट ले रहे होते हैं, तो मैं फ्लैंक करके उनकी पेटी बना देता हूँ यहाँ से।
अब इस डुओ को फिनिश करने के बाद पता चलता है कि सामने की तरफ एक और बंदा है जिनसे कि ये लोग फाइट ले रहे होते हैं। अब यहाँ पर अचानक से एक और बंदा आ जाता है, वो भी ड्रॉप लूटने के लिए, पता नहीं कहाँ से, क्यों और किस लिए। और मेरे ख्याल से यार इस बंदे को बिल्कुल भी नहीं पता था कि यहाँ पे फाइट हो रखी है, तो ये बंदा आते ही बेचारा नॉक हो जाता है। अब इसका टीममेट कहाँ है वो भी मेरे को नहीं पता। अब यार इसका एक शायद टीममेट आता है बग्गी लेकर, लेकिन वो भाग जाता है यहाँ से। तो हम जो है बस ये थॉम्पसन की बुलेट्स वगैरह उठाते हैं कहीं कहीं से ढूंढ ढूंढ कर, और फिर यार इस बंदे की पेटी बनाने के बाद आगे की तरफ चलते हैं। और आगे की तरफ यार लास्ट में और भी दो ही बंदे बचने वाले, दो ही किल मिलने वाले बस मेरे को। तो तुमको सेकंड गेम प्ले भी दिखने को मिलेगा इसमें, बहुत ही तगड़ा वाला। अब इस डबल स्टोरी बिल्डिंग वाले बंदे ने यार बहुत ही गंदा डैमेज दिया था मेरे को यहाँ से, तो मेरे को पता था कि वो बंदा तो ऊपर ही होगा अभी भी। तो हम यार चढ़ जाते हैं उस बंदे के ऊपर, है ना, सीधा ऊपर चलते हैं। और थॉम्पसन तो है ही क्लोज रेंज में ओपी गन। और अगर थॉम्पसन में एक्सटेंडेड लग जाए ना तो यार क्या ही मज़ा आता है। पचास बुलेट्स एकदम से एम टू फोर नाइन की याद दिला देती हैं। अब यार देख लो तुम यहाँ पे किल एलाइव फील्ड में चार ही बंदे अलाइव, जिसमें से कि मैं एक हूँ और बाकी के तीन और हैं। तो वो आपस में लड़ कट कर मर जाते हैं और लास्ट में सिर्फ एक ही बंदा बच रहा होता है जो कि जोन के बाहर होता है पहाड़ी के ऊपर। तो यार वो बेचारा पहाड़ी से कूद कर ही अपनी जान दे देता है और हमें यहाँ पे फोकट का चिकन डिनर मिल जाता है। तो वो सीन भी मैं तुमको दिखा देता हूँ, वरना तुम लोग बोलोगे कि यार चिकन डिनर नहीं हुआ और तूने दिखाया नहीं, झूठ बोल रहा है, ये बोल रहा है, वो बोल रहा है ना। तो तुमको क्लैरिफिकेशन में के तौर पर मैं दिखा देता हूँ वो। अब ये जो लास्ट बंदा था यार वो कतई दुविधा में फंस चुका था। अगर वो जोन के बाहर रहता तो जोन उसको काट देता, अगर जो जोन में आता तो पहाड़ी से गिरकर मर जाता। तो उसने गिरकर मरना जो है सही समझा और फाइनली हम जो यहाँ पे थॉम्पसन वाला अपना challenge कंप्लीट कर लेते हैं। अब आते हैं यार अपने सेकंड गेम प्ले में, जो कि बहुत ही तगड़ा होने वाला है और उसमें मैं कोई थॉम्पसन challenge नहीं कर रहा हूँ, उसमें हर एक गन यूज़ करूँगा, मज़ा आएगा देख के।
रे, रेडमी वो रेडमी का note nine pro max six hundred six hundred
इस वाले गेम प्ले में यार हम खेल रहे हैं Duo versus squad, जिसमें कि वैनम भी है मेरे साथ, और हम आ रखे हैं ईस्ट port पे और हमारे साथ साथ एक और स्क्वाड उतर रखी है, वो कंटेनर्स पे उतर रखी है। हम जो है घरों की तरफ उतरे हैं और यार यहाँ पर गन नहीं है, वरना अभी तक मैं तीन चार को नॉक कर देता।
ऐसा लगता है कि अबे एक बंदा उतरा कंटेनर पे सोलो वर्सेस स्क्वाड वाला पेल साले को पहले।
फाइनली एक मेरे को स्कारल मिलती है तो एक को नॉक कर देते हैं वहाँ पर और फिर रश कर देते हैं उनके ऊपर।
उतरा है जहाँ पे तू मैं पेलू क्या बता। ओहो ओ हो हो। नहीं नहीं सर सर गलती से सर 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 सुन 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 इस कंटेनर के पीछे जा ठीक है? इसके अंदर एक बंदा है।
Enemies ahead!
मेरे पे बेस्ट नहीं है।
इसी बंदे को तो ढूंढ रहा था मैं यार, इसने फायरिंग की साउंड दी थी पीछे की तरफ से एंड एकदम से गायब हो गया था, तो इसी बंदे को ढूंढ रहा था एंड यार बंदा मिल भी जाता है, बहुत ही नाकाम कोशिश करता है गाड़ी से भागने की और बेचारा नॉक हो जाता है। एंड इसको फिनिश जो है वैनम कर देगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड इस बंदे के पास फ्लेयर होती है यार, और पूरे गन में हमने, पूरे गेम में हमने ना फ्लेयर गन का कहीं पर भी यूज़ नहीं किया। दरअसल माइंड से ही निकल गया था कि यार हमारे पास फ्लेयर गन भी है इस गेम में।
कर ली।
अब अगेन पीछे की तरफ से फायरिंग की साउंड आती है और यार जैसे मैं यहाँ पर आकर देखता हूँ ना, मेरे को पता चलता है कि वहाँ वहाँ पर दो बंदे हैं और जो कि ओपन में दौड़ रहे थे और हमारे हाथ में एक थी यार, तो इन दोनों की पेटी बनना तो तय है।
अबे उसका टीममेट उसका टीममेट उसको मार टीममेट को मार। ट्रक के पीछे ट्रक के पीछे पीछे वाले ट्रक के पीछे। इसके पीछे टीममेट मारा टीममेट को मारा।
गाइस इसी को कहते हैं हैक्स लगाना यार। अब इसमें जो एम असिस्ट है ना वो तो हैक्स से कम नहीं है किसी, तो देख सकते हो मैंने बस तुक्के से मारी थी वहाँ पे एंड एम असिस्ट की वजह से बंदे को लग गई एंड उनकी पेटी बन गई।
क्या है क्या?
अब यार वैनम को भी एक यहाँ पे फ्लेयर मिल चुकी होती है जो कि उसने चला दी होती है एंड यहाँ पर बी आर डी एम आ जाती है।
फंस गया। हट बे।
शायद उसको पता नहीं था कि हम जोन के बाहर हैं, तो अब इसको तो नेट वेट मार के निकालना पड़ेगा क्योंकि ये फंस चुकी है बहुत ही बुरे तरह से डब्बों में। और मेरा वाला फ्लेयर जो मैंने कहीं पर गमा दिया, पता नहीं कहाँ गुम कर दिया था यहाँ पे, मेरे को लिटरली याद नहीं आ रहा था कि मैंने फ्लेयर कहाँ पे छोड़ दी थी।
चल चल।
तो अब जो है सामने की तरफ और भी बंदों ने फ्लेयर मंगाई होती है तो वहाँ पर चलते हैं यार, और वो बंदे ना तीनों के तीनों एक बॉट को मारकर उसकी पेटी लूट रहे होते हैं और हम जाकर वहाँ पे ना ए के एम की एक ही स्प्रे में तीनों के तीनों बंदों को लॉबी भेजा देते हैं।
मेरे पे एमो वैमो कुछ नहीं है हेलमेट कुछ नहीं है। आगे बंदा है ठीक है उस तरफ़ रोड के पास। वो वो देख आगे फ्लेयर भी है। कौन है? रुक रुक रुक।
यहाँ पर यार मेरे को सच में थोड़ा टाइम लगता है ये सोचने में कि यार इन बंदों के साथ हो क्या गया, पर चलो जो भी था हमारे लिए अच्छा हुआ।
थर्ड पार्टी फुल थर्ड पार्टी।
और इन बंदों के पास से ऑग मिल जाती है मेरी फेवरेट, तो ऑग उठाना तो बनता है। अब सामने की तरफ एक और बंदा होता है घरों पे यार, तो हम अपने आगे अगेन अपने बी आर डी एम पे बैठते हैं।
नहीं डुअल स्क्वाड में के बारे में नॉक
शिट, जुबान लड़खड़ा रही है पता नहीं क्यों। तो अगेन अपनी हम बी आर डी एम में बैठते हैं और उस बंदे के पास जाकर उसकी पेटी बना देते हैं।
कॉम के एमो ले लेता हूँ।
ऐसे बोलूँगा ना एकदम शांत ढंग से, धीरे धीरे एक एक लफ्ज़, तब जाकर अच्छे से निकलेगा मेरे मुंह से।
फाइव के एमो मेरे पे कहाँ है बे?
अगर फास्ट बोलूँगा ना तो भाई जुबान लड़खड़ाती रहती है पता नहीं क्यों।
होता तो जाए। रुक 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 रे देता हूँ रुक। ये ले।
लिटरली मेरे को ये चीज़ समझ में नहीं आती कि किस बंदे ने इस गाड़ी का नाम बी आर डी एम रखा है।
अबे इसके अंदर से मार नहीं सकते हम एनिमी को पीछे गाड़ी है बे बिल्कुल।
इसका नाम तो बैलगाड़ी होना चाहिए, भाई बैलगाड़ी से भी स्लो चलती है ये गाड़ी। और यार इतनी ज़्यादा स्किट होती है अगर ढंग से तुम नहीं चला पाओ इस गाड़ी को तो बहुत ही बेकार है। अब इस घर में एक बंदा होता है यार, वो आते ही नीचे कूद जाता है और बोलता है कि आओ मार लो मुझे, एक ही तो बचाऊं।
कोई मेरे को तो देखो मैं अभी गाड़ी के अंदर ही हूँ। भाई
ये भाई साहब तो अपने टीम से अकेले यहाँ पे मस्त माल पानी लूटने में लगे हुए थे और वैनम पता नहीं क्या बकचोदियाँ पेल रहा है भाई, गाड़ी में बैठकर अकेले मज़े ले रहा था।
कुछ है क्या जूस मेरे पे लेने के लिए?
तो कोई दिक्कत नहीं, अब फिर से बीआरडीएम पे बैठते हैं यार और फिर बंदों की तलाश में निकलते हैं।
मैं तो उतरा ही नहीं गाड़ी से।
और ये गाड़ी ना बैलगाड़ी से भी बेकार है।
ओल्ड
हम सीधा अपनी गाड़ी लेकर ओल्ड बासिन आ जाते हैं और यहाँ पर भी दो बंदे होते हैं जिन्होंने ड्रॉप लूटा होता है और उनके पास ए डब्ल्यू एम डब्ल्यू सब कुछ होती है।
ओ भाई ये उठेगी कैसे अब ऊपर? इसका स्पीड कहाँ है?
लेकिन गलती ये होती है उनकी कि यार वो ओपन से दौड़ते हुए आ रहे होते हैं। तो एक बंदा मेरे को ओपन में दिख जाता है, उसको नॉक कर देते हैं एंड वैनम जाकर वहाँ पे बी से उसको फिनिश कर देता है।
अभी नहीं उठ रही।
अब उसका एक और टीममेट जो होता है वो पीछे से फ्लैंक करके आ रहा होता है, तो वैनम अगेन उसे जो है थोड़ा सा चकमा देता है बी से, तो बंदा उसकी तरफ देखने लग जाता है एंड हम उसकी पेटी बना देते हैं।
कहाँ है कहाँ है बता। इधर पे फुटप्रिंट था।
अगेन यार हम अपनी बैलगाड़ी लेकर ओल्ड बासिन से जो नीचे घर होते हैं ना नदी पार करके, वहाँ पर आ जाते हैं।
वो नीचे नीचे बंदा नीचे है नीचे। मार।
और यहाँ पर भी यार एक स्क्वाड होती है जो आपस में लड़ भिड़ रही होती है। तो यार हम यहाँ पर थर्ड पार्टी कर देते हैं और पता ही है तुमको थर्ड पार्टी करने में जो मज़ा है ना वो किसी और चीज़ में नहीं है, बॉट्स मारने में भी नहीं है यार।
मेरे पे है क्या?
यहाँ पर मैं जो है किसी और बंदे की तलाश में आता हूँ और एक मेरे को कोई और ही बंदा भागता हुआ दिख जाता है ओपन में।
इधर है इधर है।
एंड यार ऑग जो है ना, इसीलिए मेरे को कभी कभी बहुत ही बेकार लगती है, एक मैगजीन में बंदा नॉक भी नहीं होता। फाइनली ये बंदा भी बहुत दूर दौड़ने भागने के बाद जो है पेटी बन जाता है।
जाओ ऊपर जाओ क्या?
अब यार दो बंदे इस घर पे होते हैं, एक चिकन में वाले ड्रेस में होता है और एक और बंदा भी होता है।
क्या
तो इन लोगों की पेटी बनाते हैं बड़े आराम से और यार फिर आगे की तरफ भी निकलेंगे। 18 किल का गेम प्ले और भी बहुत सारे किल से मजा आने वाला है।
मैं तो घर पे हूँ। पीछे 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 पीछे। मार मार।
लेकिन यहाँ पे दिक्कत एक ये हो जाती है कि यार ये बंदा जाते जाते वैनम को भी ले जाता है एंड वैनम को मैं यहाँ पे रिवाइव तो देता हूँ लेकिन यार वो हील नहीं लगा पाता, जोन बहुत ज़्यादा काट रहा होता है।
फ़र्स्ट एड दे फ़र्स्ट एड है क्या? ये लैग पे कर।
तो इन बंदों से हीलिंग वीलिंग लूट के मैं खुद जोन में भाग रहा होता हूँ। इतने में मेरे को और भी दो बंदे दिखते हैं जो कि जोन में भाग रहे होते हैं थर्ड हिल की तरफ से।
ध्यान से
तो उन दोनों बंदों को फिनिश करने के बाद यार अब सिर्फ एक ही बंदा बच रहा होता है जो कि जोन के बाहर ही होता है एंड वो भी जोन के अंदर आ रहा होता है। तो मैं यहाँ पे हीलिंग वीलिंग लगा रहा हूँ, इतने में मेरे को पीछे से पड़ती है।
पीछे से पीछे से। जोन के बाहर है वो।
तो यार फाइनली इस बंदे को भी फिनिश कर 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 लेते हैं हम यहाँ पे chicken dinner. And I hope तुम लोगों को आज का ये वाला गेम प्ले ज़रूर से पसंद आया होगा एंड पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना यार। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।